गुपता जी का बोट मोल बोट अच्छा लाला सुसील गुपता बार ही मतों से कम से कम दोडाइलाग वोटों से जीन ते हैं, जील गुपता का ही मोलाजी है। इंडिया गठ बंदन का प्रत्यासी सब से आगे है। किया मोल आए लोकसभा में गुफ्ता जी का बोत मोल बहुत अच्छा है। विकास के काम नहीं कराए हैं, ना सहनी ने कराए, पिर दो फिर शनी बनाए, एंपी ना उनको बनाए, जब लूट वाते हैं, गुपता जी है एक नमबर का आथमी, रंदीब जैसा आतमी है, गुपता जी, यह दन्यावाद, रंदीब का भी साथ मिल गया है? आज रंदीब के साथ आजे, रंदीब के साथ आजे हम तो के लगा है? खुपता जी सोथा सो जीतरे जी नोग आजे, कालाज ऑखोल लिए जी एक काले क्या लग रहे हैं, जब की वारत कुर्चेत्र में किसे बढ रहे हो? उच्छेतर लोग स्वाजें हम आदमी पार्टी के पर्तियासी, इंडिया गटबंदन के पर्तियासी, लाला सुसिल गुपता बारी मतों से कम से कम दोड़ाई लाग वोटों से जितेंगे. इतना बड़ा दावा हर 36 विरादरी कोई बीजेपी से तंग है नवीन जिंदल भी परत्यासी है अभी सिंग चोटाला भी है उनको क्यों नहीं नहीं उनको नहीं लोग वोट देते नवीन जिंदल एक दूसरी पर्टी चलाया है वह कंडिडेट है अभी चोटाला वोट काटू कीन के काट रहा है यह अगर लोग समझ चुके हैं बैसको वोट देना तो वोट कटेगा ही मकाबला में कहीं हैं और क्या क्या मुद्धे है इस तुनाव में इस तुनाव में जी न कोई जंता का मांसमान था किसा नादरल ने सबसे बड़ी वोग है शुषील गुपता का इमोला जी शुषील गुपता का क्यों आ रहे हैं और बहुत सारे परते आसी है जिंदल भी है तिसे ने कुछ नहीं है आम आतुम पर्टी के सुषील गुपता जी को बोट देंगे ए एक तरफी जी ताई आप सुषील गुपता को बोट दे रहे हो क्या मुद्दे है क्यों उनको बड़ी आप पर्टी है जी और कांगर्सी साथ गठबंदन है शुषील गुपता वजी तया है तो क्या लग रहे हैं क्या लग रहे हैं बीजेपी के किलाव हैं लोग प्या सुनेरियों नजर आ रहे हैं क्या महूल ने तो सुरू से ही गुपता जी आगई थे काफी आगए थे वैसे महूल सुरू में नवी जिंद लगाई था जब तक वह कांगर्स में थे क्योंकि हम उसको इमानदर मानते थे अब उसने अपने गल्टी मान लिए कि वह वाकिए ब चहर में सुशिल गुपता जी के पक्समें चली हुई है और क्या क्या मुद्धे हैं स्थानिये मुद्धे क्या रहेंगे इस चुनामे के में तो जो मुद्धा है राक्टेस तक पर तो बेरोजगारी और महंगाई ये सबसे मना मुद्धा है गाउं गाउं में बेरोजगार तो मुझे तो बहुत है जनता इनसे इतना तरस्त है कि मोका देखने है कि कब पच्छिस तारीख आए और कब चुनावा अब आपया सिंग जी हमारे माननी है लेकिन वो चुनाव में कहीं नहीं है दोड से बाहर है दोड में कौन है नहीं दोड में नमी जिंदल नमबर दो पह अच्छा है बड़ी आदमी है लोगों की सुनता है मिलता है लोगों से गुण मिलकर पहले यसे कभी किनडेटी लोगों नहीं देख्या अब भी कोई मुझे है तू नाम ना ना कोई मुझे निमारा दो आलाम भी आया जब भी काम करें उधी हरी बागा भी काम करागा इब अच्छा अच्छा जुन के लोगों से एंधे लोगोध है लोगोध हम आजमी कराले कि आयों गजुन काम किश भी इस तक आल मुझे देंड देंसे upp देंसे कभी गव relação बिरमक पिरागा मुक्ट करें मं कभी सघधे दीळत कमिन मैरे गरी पय यह च्छा रहागे उं इन भीड लायक आजमी कोई भी हो उसको में लायक है क्या मोलेजी लोकसभा का गुरुक्षेतर में लोकसभा का इंडिया गठावनन का प्रत्यासी सब से आगे है और जीत भी इसकी निश्चित बहुत ही जादो उससे बोटों से जीत होगी ऐसा क्यों लगे रहा आपको ऐसा यह कंडिडेट बहुती ही बढ़िया उता रहा है इंडिया गठावन्द ने ऐसे इसलिए लग रहा है और मेरो मेरो को नीश्चित को आम पब्लिक को भी तो अब की बार बीजेपी को क्यों ने वोट कर रहे है नी बीजेपी तो बहुत ही मा हुआ में आते थे वह बिलकुल इस को ने बिलकुल पिछेबन कर दिये थे अब वोटों के लिए इसने अब प्र लोगों कर आ रहे हैं यह आप इस पाजाओ गैस पर आजाओ कितना महंगा गैसलेंडर कर यह लोगों की सबीगी और जिसको भी दो कहते है कि गैस की जब पहुच रहे हैं डबल रेट में पहुच रहे हैं पहले साज़े चार्टो का था अब ग्यारा सो कुछ का हैं इनन फिर सोव पिये इलेक्षन आने पर इननने सोव पिये कम किये पिर तो मंग आईगा बहुत बड़ा मुद्दा रहेगा हमारे तो सबी बच्चे गाहों से पलान करकर करकर दक्य खान परदेशाम जा रहे हैं तुसरे देशाम बूत रहे हैं जमिन बेच बेच कर कोई कि लास बेच कर कोई कुछ मेस्त कर कि सब के साथ ठगियोंने लग रही है क्योंकि वह बुख्चे मरते आरे बेरोद्दार कना जारे ett criticism आरे हमारी उमीद्ये यह मारीagen ह से अमारी उमेद्य हैं कि भी ये महेंगाई को भी कम करेगी बेरोधगारी को भी कम करेगी